आप सभी लोगों का हमारे चैनल पे बहुत हो स्वागत है मैं सुन्दर कांड का आठवा भाग आप लोगों को सुनाने जा रहा हूं आए सुनाते हैं अरसुनते क्रिपान दिमन यति भाए अपन पुन हनुमान हरसी ही लाए कहां उताते कहीं भाती जान की अरहती करती रच्छा सुप्रान की सब सुनकर क्रिपान दांसी रामचन जी को बहुत अच्छा लगा उन्होंने हर सितों का रनवान जी को दुबारा अपने हिर्दे से लगा लिया और बोले है तात को सीथा कैसे रगर अपने प्राणों की रख्षा करती है ये हनवान बताओ सीथा कैसे अपने प्राणों की रख्षा करती है अरनाथ पहा नाम पहारो दिवसन से जान तुम्हार कपाट अलोचन नितबद जंत्रही त्राही प्रान के इबाद तभनवान जी बोले है प्रभो आपका नाम राद दिन पहरा देने वाला है आपका ध्यान ही किवार है नेत्रों को आपके चरों में लगाती रहती हैं जो ताला है वही प्राण निकले तो किस मार्ग से निकले अर चलते मोही चूडा मनी दीनी अर गुपति हिर्दय लाई सोही लीनी ना थे जुगल लोचन भरिवारी अब बचन कहूं कचो जन कह कुमारी चलते समय उन्होंने मुझे यह चूडा मड़ी दी सिराम चन जी ने उसे लेकर अपने हिर्दय से लगा लिया जब हनुआन जी ने चूडा मड़ी कंगन सीता जी का दिया तो हिर्दय से भगवान प्रोशी राम चन जी ने चूडा मड़ी को हिर्दय से लगा लिया हनुआन जी से भुर्ख फिर का हेनात दोनों नेत्रों में जल भर कर जान की जी से मुझे यह कहा अरे यानुज समेत कहूं प्रभु चरना आदीन बंदु प्रतारित हरना मन क्रम बचन चरन यानुरागी कहीं अपराधनाथ होत्यागी छोटे भाई सहित प्रभु के चरन पकड़ना और कहना कि आप दीन बंदु हैं सरणागत के दुखों को हरने वाले हैं और मैं मन बचन और करम से आपके चरनों में प्रेम करती हूँ फिर स्वामी आपने मुझे किस अपराध के कारण त्याग दिया है अभी तक क्यों मेरी सुधी नहीं ले यह हनुआन यही कहना अरे अवकुन ये कमोर मैं माना बिचरत प्रान नकीन पयाना नात सुने नहीं कोई अपराधा अनिशरत प्रान करहीं हटिबाधा एक दोस मेरा वश्य है कि आप से भियोग होते ही मेरे प्रान नहीं निकल गए किन्तु यह तो मेरे नेत्रों का प्राध है जो प्राणों के निकलने के में बाधक है अब रहे अनब रहे अगिने तनू तोल समीरा अस्वास जरई चनमाही सरीरा नेनस्रवाई जलू निजही तलागी अजरे नपाव के दें हैं बिरागी बिरागनी है शरीर रूई है और स्वास पौन है इस प्रकार यह सरीर चणमात्र में जल सकता है परंतुर नेत आपके लाब के लिए जलवर साते हैं और जिससे बिरागी आग से जो भी दें जल नहीं पाती अर सीता कहे मती विपती विसाला अब नहों कहीं भै भली दीन दयाला सीता जी के विपती बहुत बड़ी है यह दीन दे आलो वह बिना कहे ही अच्छी है अर निमिस निमिस करुणा निदी जाई कल्प समभीत अब एकी चले प्रवो आनिये भुजबल खल दल जीते हे करुणा निधान उनका एक पलपल एक कल्प के समान बीत रहा है यह प्रवो तुरंत चलिये और अपनी भुजाओं के बल से दुष्टों को जीत कर सीता जी को ले आए अरे सुनी सीता दुख प्रवो सुखेना अभरियाए जल राजिवनेना बचन कहय मन ममगति जाही असपनों बुजए बिपति की ताही सीता जी का दुख सुनकर प्रवो के कमल नेत्रों में जल भराए और वे बोले मन बचन और सरीर से जिसे मेरा ही सहरा है उसे क्या सुपन बे भी बिपति हो सकती है अनुमान अर कह हनुमंत बिपति प्रवु सोई अजब तक सुमिरन भजन न होई अर केतिक बात प्रवु जातु धान की रिपुजीत आनीब जान की हनुमान जी बोले हे प्रवु विपति तो तभी है जब आपका अस्मण रहे हे प्रवु राक्सों की बात की ही कितनी है आप सत्रु को जीत कर जान की जी को ले आएंगे अर सुन का पितो ही समान उपकारी नई को उसुर नर मुनी तन धारी प्रति उपकार करो का तोरा असन मुक होई नसकत मन मोरा भगवान बोले अनुवान सुन तेरे शमान मेरा उपकारी देवता मनुष्य अथवा मुनी कोई भी सा शरीर धारी नहीं है मैं तेरा प्रति उपकार क्या करूं मेरा मन भी तेरे सामने नहीं हो सकता अर सुन सुत तो ही उरिन मैंना ही अदेखाओं कर विचार मन माहीं पुनी पुनी कपिये चितव शुरित राता अलो चन नीर पुलक यति गाता हिप पुत्र मैं तुम्हारे इस उपकार रूपी रिण से मुक्त नहीं हो सकता ऐसा मैंने मन में विचार करके देख लिया है देवताओं के रच्छत भगवान सिराम जी बार बार अनमान जी को कृपाद रिष्टी से देख रहे हैं उनकी आखों में प्रेम के आशु भराए और वे सरीर रोमान चित हो उठे अरसुनी प्रभु बचन बिलो की मुक्त गाता हरसी हनुमंत अचर उपर उप्रे चर्न पर उप्रे माकुल त्राही त्राही भगवन्त प्रभु के बचन सुनकर उनके प्रसन्न हुए तथा पुलकित हो गए यंगों के देखर हनुमान जी भी अरसित हो गए और प्रेम से बीबल हो गए बिवलोकर हनुमान जी काई भगवन मेरी रख्षा करो रख्षा करो कदे सिराम जी के चलों में गिर पड़े अर बार बार प्रभु चहां उठावा अप्रेम मगन ते उठबन भाबा प्रभु कर पंकज कपी कैसी सा असु मेरी सोध सा मगन दोरी सा प्रभु उनकी बार बार उठना चाते थे पर उन्त प्रेम से दूपते हुए हनुमान जी के चलों में उठा उठाना अच्छा नहीं लगता प्रभु का हाथ हनुमान जी के सिर पर रख्था हुआ है ऐसी स्थितिकास मल करके सिव जी प्रेम मगन हो गए अरे सावधान मन करिपोन संकर लागे कहन कथायत सुंदर कपी उठाई प्रभु हुर्दय लगावा अकर गई पर मन कट बैठावा फिर मन को सावधान करके शंकर जी कहने लगे हनुमान जी को उठा कर प्रभु ने अपने हिर्दे से लगा लिया और हाथ पकड़ करके अपने पास बैठा लिया अरे कहाओ कपिरावन पालित लंका अकई विद्याओं दुर गयति बंका प्रभु प्रसन जाना हनुमाना बोला बचन विगित अभिमाना है हनुमान जी बताओ रावर द्वारा सुरचित लंकार उसके इतने बड़े दुर्ग को तुमने किस प्रकार से जला दिया हनुमान जी प्रभु को प्रसन जान कर अरे साखा अमरिक के बड़ी अनुसाई साखा ते साखा पर जाई ना किसें दू हाट कर पुर जारा आ निश्चरन गन बदी बिपिन हो जारा बंदर का यही बड़ा पुरसार्थ है क्यों है साखा से दूसरी साखा पर चला जाता है मैंने जो समुद्र लाग कर सोने का नगर जलाया और राक्षों को मार कर आसोबन को उजारा डाला तो सोशब तप प्रता पर गुराई अनातन कछु मोरी प्रभुताई अन्वान जी ने का यह सब आपका ही प्रताप है भगवन हे नात इसमें मेरा कुछ बढ़ाई नहीं है मैंने आपकी क्रिपा से सब कुछ कारी किया है अरता कहूं प्रभु कहूं कचु अगम नहीं जहाँ पर तुम यन को ले तो प्रभाव बढ़ना लही जारिस कल खल तो ले यह प्रभु जिस प्रकार आप प्रसन हो उसके लिए कुछ भी कठिन नहीं है आपके प्रभाव से तो रूई भी बढ़वा नलकी जला कर सकती है हर्थात संबो है को भी अशंबो में बदल सकती है जिस पर भगवन आपकी क्रिपा द्रिष्टियों अरनाथ भगतियती सुखे दायनी देहु क्रिपा करियन पायनी सुने प्रभु परम सरल कपी बानी अये वह मस्तु तब कववानी हे नाथ मुझे क्रपा करके अपनी निश्चल भक्ती प्रदान कीजिए हनवान जी की क्रपा से सरल बानी सुनकर हे भवानी स्री राम चन जी ने यो मस्तु ऐसाई ही हो का अरे उमा राम शुभाव जे ही जाना ताहिं भजवत जिभाव न आयाना ये संबाद जास ओर लावा ये संबाद जास ओर आवा रगुपत चरन भगते सो हे पावा ये पार्वती जिनके सिंग जिसने सिर्रामचन जी का शभाव जान लिया उसे भजन छोड़कर दूसरी बात अच्छी नहीं लगती ये स्वामी सेवत का संबाद जिसके हित्य में बस गया है उसे इसी रभुनाजी के चर्णों की बक्ती मिल जाती है अर सुने प्रभुबचन कहाई कपी बृंदा जय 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 क्रेपाल सुख्य कंदा सवरगुत्त जी कपी भत ही बूलावा कहा चले कर घरं बनावा प्रभुके बचन सुन करके बाणवानरकण कहने लगे क्रिपाल आनंद कंदू शिर्राम्चंजी की जैओ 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 तब सिर्रगुनाज जी ने कपिराज सुग्रिव को बुलाया और बोले अब चलने की तयारी करो अब बिलंबु के ही कारण की जै अतुरत कपिन कहुआ युस दी जै कव दुक देखि सुमन भव हरसी नवते भवन चलो शुरहरसी भगवान की अलीला देखकर फोल बरसाकर और हरसीत होकर देवताभी आगास से अपने अपने लोग को चले गए